अस्सलाम वालेकुम क्लास फोर्थ ईयर। बच्चे, हमने स्टार्ट करनी है आज Cement Industry. और Cement Industry में पहले उसकी हिस्ट्री देख लेते हैं। इजिप्टियन ने सबसे पहले सीमेंट को डिस्कवर किया, उसके बाद ग्रीक्स एंड रोमन्स आए, उन्होंने वोल्केनिक टफ, जब आतिशफिशां पहाड़ पहाड़ फटते हैं तो वहाँ से जो लावा सा निकलता है, उन्होंने उसको लाइम के साथ मिक्स किया और सीमेंट बनाया। 1824 में जोसेफ एस्पडीन ने आर्टिफिशियल सीमेंट बनाया और उसने कैसे बनाया? उसने आर्जिलेशियस लाइमस्टोन की कैल्सिनेशन से बनाया और उसने उसका नाम दिया पोर्टलैंड, क्योंकि जो सीमेंट बना वैसा सीमेंट पोर्टलैंड में आ, कुछ वहाँ पे पत्थर वगैरह थे, उससे रिजेम्बलेंस था इंग्लैंड के अंदर, इसलिए उसका नाम पोर्टलैंड सीमेंट डाल दिया गया। जब आप इसकी डेफिनेशन देखते हैं तो डेफिनेशन इसकी मैन्युफैक्चरिंग पर इसको डिफ़ाइन किया जाता है कि मैन्युफैक्चर कैसे किया जाता है। एक्चुअली सीमेंट है क्या? Cement is the product obtained by grinding the clinkers two to four percent gypsum. आप क्लिंकर्स के अंदर दो से चार फीसद जिप्सम जब ऐड करते हैं ग्राइंड करके तो आप उसको सीमेंट कहते हैं। अब यहाँ पे मेन जो पॉइंट है वो है क्लिंकर, कि क्लिंकर क्या चीज़ें हैं। क्लिंकर बजरी टाइप चीज़ को कहते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं। और ये क्लिंकर्स कैसे मिलते हैं हमें? हम कैलकेरियस और आर्जिलेशियस मटेरियल्स को बर्न करते हैं। कैलकेरियस एंड आर्जिलेशियस मटेरियल को बर्न करने से हार्ड क्लिंकर्स मिलते हैं और क्लिंकर्स के अंदर टू टू फोर परसेंट जब आप जिप्सम डाल देते हैं तो आप उसको सीमेंट कहते हैं। कैलकेरियस मटेरियल्स कौन से हैं? ऐसे मटेरियल्स जिनके अंदर कैल्शियम ऑक्साइड हो और जो बेसिक हो। आर्जिलेशियस क्या है? आर्जिलेशियस ऐसी चीज़ें हैं जिसमें क्ले टाइप मटेरियल हो, एसिडिक चीज़ें हों, जैसे कि एलुमिना, सिलिका, ये क्ले में मौजूद होते हैं। इन दोनों को आप हाई टेम्परेचर पर जब बर्न करेंगे तो आपके पास क्लिंकर्स आ जाएंगे। Clinkers on fine grinding give Portland cements. Chemically cement is the mixture of tri calcium silicate and di calcium aluminate. तो आप जो सीमेंट देख रहे हैं, अगर आप उसका फार्मूला देखना चाहते हैं तो उसका फार्मूला ये है, ट्राई कैल्शियम सिलिकेट, या फिर आप इसको खोल कर थ्री कैल्शियम ऑक्साइड और सिलिका भी लिख सकते हैं, या फिर डाई कैल्शियम एलुमिनेट है, टू कैल्शियम ऑक्साइड और एक एलुमिनियम, कंबाइन करके लिखेंगे तो ये फार्मूला हो जाएगा। तो ये सारी इसकी डेफिनेशन है। टाइप्स ऑफ सीमेंट हैं, इसमें जस्ट उसकी थोड़ी थोड़ी डेफिनेशन ही है, थोड़ा सा एक्सप्लेन किया गया है। पोर्टलैंड सीमेंट है, Portland cement further regular Portland cement है जो कि आमतौर पे कंक्रीट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
यहाँ पर फर्दर उसकी कुछ एग्जांपल्स हैं, moderate heat of hardening and sulphate resisting Portland cement, और फिर हाई अर्ली स्ट्रेंथ सीमेंट है, क्विकर हार्डनिंग हो जाती है, लो हीट पोर्टलैंड सीमेंट है, सल्फेट रेजिस्टेंट पोर्टलैंड सीमेंट है। इनके थोड़े से नाम देख लीजिएगा। बाकी इनकी भी जस्ट आप थोड़ा सा इसको देख लें, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में आपको ज़्यादा पता होना चाहिए। नेक्स्ट कंपोजिशन ऑफ सीमेंट ले लेते हैं कि सीमेंट जो आप बनाते हैं वो उसमें क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। तो उसका एक जनरल फार्मूला देख लिया, वहाँ पे आपको पता होगा उसमें कैल्शियम ऑक्साइड हो सकता है, that is sixty one point five percent, mainly calcium oxide है। सिलिका की percentage twenty two point five, alumina seven point five, magnesia two percent, iron oxide two percent, sodium oxide one point five, potassium oxide one point five, sulphur trioxide one percent. ये जो कंपोजिशन ऑफ सीमेंट है that is important और ये आप सबने याद रखनी है। अब कंपोजिशन के बाद हम ये देख लेते हैं कि हम ये जो केमिकल्स हमने कंपोजिशन में चेक किए वो हम कहाँ कहाँ से ले सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो इसमें एलिमेंट मौजूद होता है वो कैल्शियम ऑक्साइड है। और कैल्शियम ऑक्साइड आप कहाँ कहाँ से ले सकते हैं? लाइमस्टोन से, कैल्शियम कार्बोनेट, मार्बल है, चौक है, मैरीन शेल्स हैं, इन सब में कैल्शियम ऑक्साइड होता है। तो आप इन सबको ग्राइंड करके उसमें से कैल्शियम ऑक्साइड ले सकते हैं। इसके अलावा जब आपको यहाँ पे सिलिका चाहिए तो सिलिका के लिए आप क्ले ले सकते हैं, shale, slate, blast furnace slag. तो इस सबसे आपके पास एलुमिना और सिलिका दोनों चीज़ें मिल सकती हैं। जिप्सम, जिप्सम भी आपको चाहिए क्योंकि टू टू फोर परसेंट आप जिप्सम डाल रहे हैं और वो कैसे आप उसकी कंपोजिशन क्या है, calcium sulphate and two H two O. इसके अलावा फ्यूल के तौर पे, मतलब बर्न करने के लिए आप फ्यूल के तौर पे कोल को यूज़ कर सकते हैं, नेचुरल गैस भी ले सकते हैं, फर्नेस ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। और इन तीनों का मकसद सिर्फ और सिर्फ उसको बर्न करना है। और बर्न किसको करना है? आर्जिलेशियस मटेरियल को, कैलकेरियस मटेरियल को और आर्जिलेशियस मटेरियल को। और फिर उसके बाद क्लिंकर्स बनेंगे, क्लिंकर्स बजरी टाइप होते हैं, और फिर आप क्लिंकर्स को भी ग्राइंड कर लेंगे और जिप्सम को भी ग्राइंड करेंगे और two to four percent gypsum add कर देंगे तो आपके पास सीमेंट आ जाएगा। मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सीमेंट में देख लेते हैं। आपके पास में सीमेंट बनाने के दो तरीके हैं, वेट प्रोसेस, ड्राई प्रोसेस। आपने कौन सा प्रोसेस यूज़ करना है ये डिपेंड करता है कि आपके पास रॉ मटेरियल किस कंडीशन में है। अगर वो वेट कंडीशन में है तो आप वेट प्रोसेस यूज़ करेंगे। इसके अलावा आपके पास फ्यूल की प्राइस कितनी है, अगर महंगा है फ्यूल तो आप ड्राई प्रोसेस यूज़ करेंगे, क्योंकि वेट प्रोसेस को पहले आप ड्राई करेंगे, फिर ड्राई को बर्न करेंगे। तो आपको एक्स्ट्रा फ्यूल लगाना पड़ा वेट को ड्राई करने के लिए। तो अगर फ्यूल की प्राइस ज़्यादा है तो आप डायरेक्टली ड्राई प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा लोकल क्लाइमेट और फैक्ट्री पर भी डिपेंड करता है। लेकिन इन दोनों प्रोसेस के अंदर जो मेन स्टेप्स होंगे वो ये होंगे। पहला स्टेप ये होगा कि आपने ये जो मटेरियल लिया है, सपोज़ आपने limestone, marble, chalk, clay, shale, slate, blast furnace slag, इनमें से दोनों में से जो भी चीज़ ले ली है, आप उसको सबसे पहले स्टेप में क्रश करेंगे, ग्राइंड करेंगे। क्रश मीन उसका मोटा मोटा सा उसको क्रश कर लेना, ग्राइंडिंग मतलब उसको बारीक पीस लेना। तो आपने क्रशिंग एंड ग्राइंडिंग करनी है रॉ मटेरियल्स की। उसके बाद रॉ मटेरियल्स को मिक्स करना है कि होमोजीनियस मैस बन जाए। फिर उस होमोजीनियस मैस को बर्न करना है ताकि क्लिंकर्स बन जाएं और क्लिंकर्स को ड्राई करना है और फिर उसमें पाउडर जिप्सम ऐड कर देनी है। तो ये सिंपल से चार प्रोसेस हैं। वेट प्रोसेस जनरली यूज़ किया जाता है, देख लेते हैं वेट प्रोसेस में क्या है। वेट प्रोसेस के अंदर जो रॉ मटेरियल आप यूज़ करते हैं वो सॉफ्ट इन नेचर होता है, वो पहले ही थोड़ा सा पानी की तरह गीला गीला सा होता है। इसके अलावा जो क्लाइमेट है वो डैम्प हो सकता है और फ्यूल चीप हो सकता है, सस्ता है तो उसको पहले गीला करके मिक्स करना आसान हो जाता है। जो मेन इसका एडवांटेज है वो ये है कि जब आप कैलकेरियस और आर्जिलेशियस मटेरियल लेते हैं और उनको ग्राइंड करते हैं और ग्राइंड करके पानी में हल करते हैं और फिर उसको मिक्स करते हैं तो मिक्सिंग बड़ी आसानी से हो जाती है। सेकंड प्रोसेस होमोजीनियस मैस बनाने में आसानी हो जाती है, ठीक है। तो अगर आपके पास फ्यूल सस्ता है तो आप आसानी से पहले पानी डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर लें और फिर क्योंकि फ्यूल सस्ता है तो आप उसको बर्न करेंगे, एक्स्ट्रा फ्यूल यूज़ हो जाएगा तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप मिक्स करते हैं in the presence of water. सबसे पहले रॉ मटेरियल्स को आप क्रश करेंगे, क्रश करने के बाद ग्राइंडिंग मिल में डालेंगे, ग्राइंडिंग मिल में स्लरी बन जाएगी। स्लरी होता है पानी में उसका थोड़ा सा पेस्ट सा बन जाना, तो आप पानी की प्रेजेंस में ग्राइंडिंग मिल में उसकी स्लरी बना लेंगे। स्लरी को फिर क्लासीफायर में डालेंगे, क्लासीफायर में डालेंगे ताकि होमोजीनियस, क्लासीफायर एक मशीन है जो उसको अच्छे से मिक्सअप कर देती है और वो होमोजीनियस मास बन जाएगा। बिल्कुल इस तरह से आप अंडा है, अंडे को फेंटते हैं, ठीक है, तो आप जितना ज़्यादा फेंटेंगे वो उतना ज़्यादा होमोजीनियस हो जाएगा। तो क्लासीफायर का मकसद है उसको अच्छे से होमोजीनियस करना है। इसके अलावा जो चीज़ें जो ग्राइंड करने के बाद ग्राइंड सही तरह से पीसे हुए नहीं होंगे पार्टिकल्स, वो उसको बैक पीछे दोबारा से डाल देगा ग्राइंडिंग मिल के अंदर ताकि वो दोबारा से बारीक पिस जाएं। उसके बाद उसको उसका पेस्ट बनाएंगे होमोजीनियस। इसके बाद करेक्शन टैंक में डालेंगे। करेक्शन टैंक में उसकी कंपोजिशन को बैलेंस किया जाता है और फिर उस स्लरी को फ़िल्टर करेंगे। फ़िल्टर करने के बाद हम रोटरी किल्न में डालेंगे। रोटरी किल्न का मकसद उसको बर्न करना है।
यहाँ पर ऊपर डायग्राम दी गई है। उस डायग्राम को एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पर स्टेप्स दिए गए हैं। थोड़ा सा डायग्राम को भी देख लीजिए। आपके पास ए है, ए में आप रॉ मटेरियल फीडर है, फीड है, इसमें आपने रॉ मटेरियल्स डालने हैं जिसमें आपके कैलकेरियस मटेरियल्स हैं और आर्जिलेशियस मटेरियल्स हैं। इसके बाद ये आपके पास जोन है T M one, that is moderate temperature zone, और इस जोन में मॉइस्चर एलिमिनेट किया जाएगा। जैसे मैंने आपको बताया कि क्योंकि वो आ, पानी वाला मिक्सचर है तो उसको जब आप थोड़ा सा हीट करेंगे तो पहले पानी वेपोरेट होगा ताकि वो ड्राई हो, और फिर ड्राई होने के बाद वो बर्न होगा। नेक्स्ट है आपके पास एवरेज टेम्परेचर जोन, यहाँ पर डिकम्पोजिशन स्टार्ट हो जाएगी। नेक्स्ट है आपके पास मैक्सिमम टेम्परेचर जोन, और यहाँ पर आपके पास क्लिंकर फॉर्मेशन होगी। टेम्परेचर की रेंजेस लिखी गई हैं और इन सबको हमने आगे जाके देखना है। आपके पास बी है फ्यूल डालने के लिए, यहाँ पे बी फ्यूल इनलेट है। सी से आप एयर जो है वो प्रोवाइड करेंगे ताकि चीज़ें यहाँ पर बर्न हो सकें। इसके अलावा डी जो है सेकेंडरी एयर इनलेट है ताकि क्लिंकर जो बन रहे हैं बहुत हाई टेम्परेचर पर उनको ठंडा किया जा सके। यहाँ पर उन्होंने अलग अलग से मेंशन नहीं किया, लेकिन ई से मुराद है क्लिंकर्स यहाँ से निकलेंगे और एफ से मुराद है कि यहाँ पे रोटरी कूलर होगा। और जी जो है यहाँ से जो फ्लू गैसेस, जो एक्स्ट्रा गैसेस, फालतू की गैसेस हैं उनको फ्लू गैसेस कहा जाता है, वो फ्लू कहते हैं, वो वहाँ से जी से एलिमिनेट होंगी। फर्स्ट जो प्रोसेस होगा ग्राइंडिंग मिल में आपके पास जो रॉ मटेरियल है वो ग्राइंडिंग मिल में आप लेंगे, जहाँ पर पानी से पहले उस रॉ मटेरियल को वॉश किया जाएगा ताकि यहाँ पर अगर कोई फालतू की चीज़ें हैं, फ्लिंट स्टोन्स हैं, वो रिमूव हो सके। इसके बाद पानी की मौजूदगी में ही रॉ मटेरियल क्या साइज़ जो है उसको रिड्यूस किया जाएगा। ये ग्राइंडिंग मिल का फंक्शन है। नेक्स्ट मटेरियल क्लासीफायर में आएगा। क्लासीफायर का मकसद इतना है कि जो पार्टिकल्स छोटे हैं उनको आगे करेक्टिंग टैंक में भेज दें और जो बड़े हैं उसको वापस ग्राइंडिंग मिल में भेज दें। करेक्टिंग टैंक ने उनकी कंपोजिशन को मेंटेन करना है। कंपोजिशन में सिक्सटी परसेंट क्ले और फोर्टी परसेंट वाटर जो है स्लरी के अंदर उसको होमोजीनियस बनाया जाता है। ठीक है, यहाँ से जो यूनिफॉर्म मटेरियल आया एक ही तरह का साइज़ है, वहाँ पे स्लरी बनाएंगे सिक्सटी परसेंट क्ले और फोर्टी परसेंट वाटर ऐड करके। उसके बाद उसको स्टिर किया जाएगा ताकि वो होमोजीनियस बनाया जा सके। पैडल मिक्सचर, पैडल मिक्सचर में जो फाइनली होमोजेनाइज्ड मतलब कि उसको अच्छे से मिक्स किया जाएगा ताकि वो फाइन हो जाए। इसके बाद जो एक्सेस वाटर है उसको वहाँ से निकाल दिया जाएगा। फ़िल्टर करने के बाद जो फिल्टर्ड प्रोडक्ट आएगी उसको रोटरी किल में भेज देंगे।
जो रोटरी किल्न है वो एक रेक्टेंगुलर लंबा सा चैम्बर है। उस चैम्बर की जो लेंथ है वो 250 फीट है, डायमीटर 10 फीट है। उसके बाद ये स्टील अंदर से स्टील का बना हुआ है और अंदर फायर ब्रिक्स अटैच है। बिल्कुल जिस तरह से आपने भट्टियाँ देखी होती हैं उस टाइप की रोटरी किल्न होती है। नेक्स्ट यहाँ पर रोटेशन, उस रोटरी किल्न को रोटेट किया जा सकता है। रोटेट वो होती है हाफ अ रेवोल्यूशन पर मिनट, एक मिनट में आधी रोटेट करती है। हॉट एयर और फ्यूल को वहाँ पर इंट्रोड्यूस किया जाता है लोअर एंड पर। जैसे नीचे आप चूल्हे के नीचे आग जलाते हैं वैसे ही वो जो लंबा सा स्टील का चैम्बर है रेक्टेंगुलर, उसके नीचे आप आग चलाएंगे, फ्यूल के ज़रिए से बर्न करेंगे उसको। और उस किल्न को तीन जोन्स में डिवाइड किया जा सकता है। पहला जोन डिहाइड्रेशन जोन, पहले जोन में टेम्परेचर 100 टू 500 होगा और पानी एवेपोरेट होगा। ठीक है, जब 500 हो जाएगा, पहले तो जो फ्री वाटर है वो एवेपोरेट होगा। 500 डिग्री सेंटीग्रेड पे अगर कोई कंबाइंड वाटर है तो वो भी एवेपोरेट हो जाएगा। नेक्स्ट है कैल्सिनेशन जोन, इसका टेम्परेचर है 500 टू 800 डिग्री सेंटीग्रेड। और कैल्सिनेशन जोन के अंदर क्या होगा कि calcium carbonate calcium oxide CO2 में ब्रेक हो जाएगा एट 800 डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट आपके पास बर्निंग जोन, और बर्निंग जोन में कैल्शियम ऑक्साइड और सिलिका दोनों ही आपस में मिक्स होकर ट्राई कैल्शियम सिलिकेट बना देंगे और टेम्परेचर है 900 टू 1400 डिग्री सेंटीग्रेड। Tri calcium silicate भी बन सकता है और डाई कैल्शियम एलुमिनेट भी बन सकता है। अब ये जो प्रोडक्ट्स बन गई हैं आप इनको कहते हैं क्लिंकर्स। क्लिंकर्स क्या हैं? ग्रैनुलर मासेस हैं। नेक्स्ट है आपके पास एयर चैम्बर। एयर चैम्बर में रोटरी किल्न से उन क्लिंकर्स को लिया जाता है और एयर के ज़रिए से उनको कूल किया जाता है, क्योंकि टेम्परेचर बहुत हाई होता है यहाँ पे, तो क्लिंकर्स बहुत ज़्यादा हॉट हैं, उनको ठंडा किया जाता है। और ठंडा किससे किया जाता है? With the help of liquid air. इसका टेम्परेचर होता है 150 टू 200 डिग्री सेंटीग्रेड। अब ये जो क्लिंकर्स हैं वो ठंडे हो गए हैं और जो गैसेस हैं वो, जो एयर है वो गर्म हो गई है। उस एयर को दोबारा से एज ए फ्यूल यूज़ किया जाएगा ताकि उस रोटरी किल्न में बर्निंग की जा सके। नेक्स्ट उन क्लिंकर को स्टोर कर लिया जाएगा। स्टोर करते हैं रूम टेम्परेचर पे 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे। नेक्स्ट है बॉल मिल। बॉल मिल के अंदर फाइनली जो है उनको ग्राइंड किया जाता है और two to four percent gypsum उसमें ऐड कर ली जाती है। और जिप्सम का काम क्या है? इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ वो जो सेटिंग होती है ना सीमेंट की, कि आप सीमेंट लगाते हैं और थोड़े दिन बाद वो बिल्कुल सेट हो जाता है, ड्राई होके चीज़ों को जोड़ देता है, तो वो जिप्सम करता है। नेक्स्ट है sieving and packing. Sieving and packing means कि उनको उनकी वो जो पैकिंग है वो कर ली जाए बैग्स के अंदर, पेपर बैग्स के अंदर उनको स्टोर कर लिया जाता है। ये आपका वेट प्रोसेस है।